जब मानव जीवन अपने शुरुआती दौर से आगे बढ़ने लगा तो उसके मन में कई सवाल उठने लगे। मसलन, इस दुनिया को किसने बनाया है? हम पैदा क्यों होते हैं? पैदा होने के बाद मरते क्यों हैं? हमारी परेशानियों का कारण क्या है? ऐसे बहुत सारे सवाल मानव के मन में आए। उस कालखंड में इन सवालों का उत्तर देने के लिए धर्म नामक संस्था का उदय हुआ और इस मामले में दुनिया के मुकाबले भारत ने उत्कृष्टता हासिल की। जब दुनिया भर के देशों में धर्म और दर्शन की नींव पड़ रही थी तो उस समय भारत में चले आ रहे धर्म को चुनौती मिलनी शुरू हो चुकी थी। छठी सदी ईसा पूर्व के उत्तरार्ध भारत के मध्य गंगा के मैदानों में अनेक धार्मिक संप्रदायों का उदय हुआ। इनमें मुख्यतः बौद्ध और जैन धर्म ने व्यापक रूप से लोकप्रियता हासिल की। हालांकि आगे चलकर जहां जैन धर्म का दायरा सीमित रहा तो वहीं बौद्ध धर्म को भारत के अलावा दुनिया के दूसरे देशों ने भी अपनाया। इन देशों में म्यांमार, चीन, जापान और थाईलैंड आदि प्रमुख हैं। अगर भारत में इन धर्मों के उदय के पीछे के कारणों की बात करें तो इसके पीछे तत्कालीन परिस्थितियां जिम्मेदार थीं। दरअसल छठी सदी ईसा पूर्व तक जटिल वर्ण व्यवस्था और तनावपूर्ण संबंधों का विकास हो चुका था। जन्म आधारित वर्ण व्यवस्था ने समाज को विशेषाधिकार और अधिकार विहीन वर्ग में बांट दिया था। इसमें ब्राह्मण और क्षत्रिय विशेषाधिकार वर्ग थे, जबकि एकमात्र करदाता के रूप में वैश्य था, जो कृषि, पशुपालन और व्यापार से जुड़ा हुआ था। वहीं शूद्र सेवक के रूप में थे। इस तरह आर्थिक रूप से संपन्न वैश्य अपनी निम्न सामाजिक दशा से नाखुश थे तो शूद्र अपनी निम्न स्थिति से नाखुश थे। ये शूद्र छुआछूत की वजह से सामाजिक अपमान से पीड़ित थे। ऐसे में ये सभी असंतुष्ट समूह ऐसी सामाजिक धार्मिक व्यवस्था चाहते थे जिसमें सभी के लिए सम्मान हो, जाति आधारित भेदभाव ना हो, कर्ज और ब्याज लेन देन को मान्यता मिले। इसी पृष्ठभूमि में बौद्ध और जैन धर्म का उदय होता है। हालांकि इन धर्मों के उदय में अन्य कारकों की भी बड़ी भूमिका थी। इतना जानने के बाद आइए शुरू करते हैं आज का मुख्य टॉपिक, बौद्ध और जैन धर्म के बीच तुलना। अगर इन दोनों के बीच तुलना की बात करें तो इसमें कुछ बिंदुओं पर समानता दिखती है तो कुछ बिंदुओं पर असमानता दिखती है। तो सबसे पहले हम समानता के बिंदुओं को देख लेते हैं। दरअसल बौद्ध धर्म और जैन धर्म का प्रसार एक ही समय में हुआ था। दोनों का मकसद तत्कालीन धार्मिक और सामाजिक बुराइयों को खत्म करना था, इसलिए दोनों धर्मों में समानता का मिलना स्वाभाविक है। दोनों धर्मों का उदय ब्राह्मण धर्म के खिलाफ प्रतिक्रिया के रूप में हुआ था, इसलिए दोनों ही वेदों की सत्ता को स्वीकार नहीं करते थे। ये दोनों यज्ञवाद, बहुदेववाद और जन्म आधारित वर्ण व्यवस्था का विरोध करते थे। इनके मुताबिक ईश्वर इस सृष्टि का निर्माता नहीं है। दरअसल ये अनीश्वरवादी थे। यही वजह है कि इनकी गणना नास्तिक धर्मों में की जाती है।
आरंभ में दोनों ही धर्म मूर्ति पूजा के विरोधी थे, लेकिन आगे चलकर इनमें भी मूर्ति पूजा होने लगी। दोनों धर्मों में सदाचार और अहिंसा को सर्वोपरि रखा गया है। इनमें संघ व्यवस्था को महत्व दिया गया है। इन धर्मों ने आम बोलचाल की भाषा को अपने प्रचार प्रसार का माध्यम चुना। इस तरह इन्होंने लोक भाषा पर बल दिया था। इसके अलावा इनमें एक समानता का बिंदु यह भी है कि दोनों धर्मों के प्रमुख यानी बुद्ध और महावीर स्वामी राजवंशीय जीवन जी रहे थे, जिन्होंने गृह त्याग कर ज्ञान अर्जित किया। इसके बाद दोनों ने जन कल्याण के लिए धर्म प्रचार का काम किया। अब अगर इनके बीच असमानता के बिंदुओं को देखा जाए तो जैन धर्म का मूल स्वरूप बौद्ध धर्म से कहीं ज्यादा प्राचीन है, जो उनके 24 तीर्थंकरों की अवधारणा से स्पष्ट होता है। जैन धर्म में कैवल्य की अवधारणा है, जबकि बौद्ध धर्म के मुताबिक मनुष्य इसी जीवन में निर्वाण प्राप्त कर सकता है। इसके साथ ही दोनों धर्मों में निर्वाण प्राप्ति के साधनों में अंतर देखने को मिलता है। जहां जैन धर्म तपस्या, उपवास और काया क्लेश पर बल देता है, तो वहीं बौद्ध धर्म मध्यम मार्ग की बात करता है। जैन धर्म आत्मा के अस्तित्व में विश्वास करता है, जबकि बौद्ध धर्म अनात्मवादी है, यानी वह आत्मा की अवधारणा को स्वीकार नहीं करता है। सृष्टि की उत्पत्ति के मामले में जैन धर्म ने अपने विचारों को स्पष्ट तरीके से उजागर किया है, तो वहीं बौद्ध धर्म में इस विषय पर कोई खास चर्चा नहीं मिलती है। और अंत में कुल मिलाकर कहा जाए तो दोनों धर्मों ने मानव की एकता पर बल दिया। इसके साथ ही दोनों धर्मों ने सत्य, अहिंसा और नैतिक आचरण पर बल देकर तत्कालीन सामाजिक जीवन को बेहतर बनाने का मार्ग दिया। यही वजह है कि ये धर्म शुरुआत में सामाजिक आंदोलन के रूप में दिखाई पड़ते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।